Hello welcome back to the new reaction video. और अभी जिस वीडियो के ऊपर हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं उस वीडियो का टाइटल है,
वीडियो का टाइटल है why is Rajasthan still poor.
अच्छा जी, rajasthan क्यों गरीब है अभी तक, मतलब अभी तक rajasthan वैसे न, मुझे ऐसा लगता है कि क्योंकि वो सारा का सारा सहरा है, रेतला इलाका है, वहाँ पे गर्मी ज़्यादा होती है, लोग शायद कम रहते हैं बाकी बाकी स्टेट्स वगैरह से, बाकी शहरों की बनस्बत वहाँ पर कम लोग रहते हैं शायद इस वजह से। और हो सकता है वहाँ पर एजुकेशन की कमी हो, वहाँ पर मतलब रोड्स की कनेक्टिविटी अच्छी नहीं होगी, इस तरह से रिलेटेड।
Education
खैर वीडियो को चेकआउट करते हैं। अगर आप rajasthan से हैं, india से हैं और आप लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और अगर कोई वीडियो सजेस्ट करनी हो तो हम दोनों के इंस्टाग्राम्स के
लिंक आप बायो में मिल जाएंगे, वो भी ज़रूर सजेस्ट करिएगा।
तो लेट्स गो स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
अगर मैं आपसे कहूं कि rajasthan को इमेजिन करो तो शायद आप कुछ ये इमेजिन करोगे,
हम्म।
ऐसे ही है।
लेकिन rajasthan की जो इमेज न्यूज रिपोर्ट में दिखाई देती है वो कुछ ऐसी है।
According to the recent report of the National Crimes Record Bureau, Rajasthan, the state, has now recorded the highest uh, number of rape cases.
लगातार बेरोजगारी के आंकड़े जो सामने आ रहे हैं वो चिंताजनक हैं।
ओ
Well, we all know child marriages still exist, the menace of which still exists in our society, but to what extent it is still rampantly practiced, particularly in the state of Rajasthan.
oh seriously?
Rajasthan Bharat का शायद इकलौता ऐसा स्टेट है जहां पर रॉयल्टी और पॉवर्टी एक साथ एग्जिस्ट करते हैं। और आज के इस वीडियो में इसी रॉयल हेरिटेज वाले इस स्ट्रगलिंग स्टेट की कहानी मैं थोड़ा डिटेल में आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं। अब वीडियो ओपन लेटर का है तो बात एकदम शुरू से शुरू होगी।
okay
हमारी कहानी शुरू होती है इंडस वैली सिविलाइजेशन से, और देखना आगे जैसे जैसे मैं कहानी सुनाऊंगा सारे पॉइंट कनेक्ट होते चले जाएंगे।
okay
तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो आज का हनुमानगढ़ है वो कालीबंगन हुआ करता था, और थार डेजर्ट वाले rajasthan को देख के इमेजिन करना मुश्किल है कि भारत में सबसे पुराने खेती के जो सबूत हैं वो यहीं से मिलते हैं। थोड़ा और अगर आप आगे चलें तो मौर्यन एम्पायर से लेकर इंडो ग्रीक और गुप्ता डायनेस्टीज का रूल आपको यहाँ दिखाई देगा। उस टाइम पर बहुत सारे अरब इन्वेडर सिंध, मुल्तान और लाहौर जैसे रीजन को कॉन्कर करने के बाद यहाँ आने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन लगातार फेल हो रहे थे। तो इसके बाद हम पहुंचते हैं सेवेंथ सेंचुरी में, जहां पर इस रीजन में राजपूत डायनेस्टीज का राइज देखने को मिलता है। उस टाइम का मैप देखो, यहाँ मेजर पांच किंगडम दिखाई देंगे, मारवाड़, मेवाड़, अजमेर, आमेर और जैसलमेर। एक तरह से rajasthan को राजपूतों ने अपने हाथों से बनाया है। इनफैक्ट आजादी के समय तो इस रीजन को अंग्रेज राजपूताना बुलाया करते थे, और आज के सारे जितने फोर्ट हैं वो राजपूत क्लैंस ने ही बनवाए हैं। और इन राजपूतों के रूल से ही आपको सारे शौर्य के किस्से देखने को मिलते हैं, जैसे ट्वेल्थ सेंचुरी के सम्राट पृथ्वीराज चौहान, जो इस रीजन के काफी पावरफुल किंग थे। बताते हैं ये जो पूरा मैप वाला रीजन है वो उनके कंट्रोल में था। फोर्टीन सेंचुरी में चित्तौड़गढ़ के राजा रतन सेन, जो शायद आप इनका नाम कम जानते हो, इनकी पत्नी महारानी पद्मावती का नाम आपने जरूर सुना होगा।
हम्म।
और सिक्सटीन सेंचुरी में मेवाड़ के
हाँ
मूवी भी
राजा
पद्मावत
बनी।
महाराणा प्रताप, इनका तो नाम आपने सुना ही होगा।
मूवी भी।
rajasthan एक बॉर्डर स्टेट है और दिल्ली से भी पास है, इसलिए इस रीजन पे उस टाइम पर बहुत इन्वेडर अटैक करते थे। मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान पर अटैक करा, अलाउद्दीन खिलजी ने रतन सेन पर और अकबर ने महाराणा प्रताप पर। ये लोग फेल हो जाते, लेकिन हर बार अपनी साइड से कोई ना कोई गद्दारी कर देता था। और इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह थी कि उस टाइम पर ये जो रीजन है वो राजपूतों के अलग-अलग क्लैंस और डायनेस्टीज में डिवाइड हो चुका था। जो धन दौलत rajasthan में जमा हुई वो ये इन्वेडर एक एक करके मैसिव लेवल पर लूटना शुरू कर देते हैं और एक तरफ से राजस्थानियों का मास मर्डर भी शुरू हो जाता है।
ओ थर्टी सिक्स रॉयल।
इन इन्वेजन्स और वॉर की वजह से इस रीजन में सबसे ज्यादा अगर किसी को ऑपरेशन झेलना पड़ा वो थी यहाँ की औरतें। ये जो इन्वेडर्स थे ये औरतों को अपने हरम में सेक्स स्लेव बनाकर रखते थे और इसीलिए इससे बचने के लिए औरतों ने जौहर करना शुरू कर दिया।
हम्म।
इसके बाद थोड़े समय के लिए ये रीजन मराठा रूल के अंडर भी आया, लेकिन फिर आ गए ब्रिटिशर्स और एक बार एक नए तरीके से इसको एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया।
हाँ।
लेकिन ब्रिटिशर्स के टाइम पर एक चीज अच्छी थी कि जो यहाँ का लोकल एडमिनिस्ट्रेशन था वो यहाँ के रॉयल्स के पास ही था और इसीलिए थोड़ा बहुत इंडस्ट्रियलाइजेशन और ग्रोथ इस रीजन में उस टाइम पर देखने को मिलता है। लेकिन जब भारत आजाद हुआ तो जो भारत का 60% एरिया था वो तो अंग्रेजों से हमें मिल गया, लेकिन जो बाकी एरिया था उसमें 565 प्रिंसली स्टेट्स थे। और आजादी के टाइम अगर आप rajasthan देखें तो ऐसा कोई स्टेट नहीं था, बल्कि यहाँ पर 22 अलग-अलग प्रिंसली स्टेट्स का एक ग्रुप था और इसी को अंग्रेज राजपूताना बोलते थे। और इसके अगले 10 सालों तक 4 बार इस ग्रुप को अलग-अलग तरह से चेंज किया गया और इवेंचुअली 1956 में हमें आज का rajasthan मिलता है। 1950s में rajasthan के अंदर एक और चीज होती है जो फोर्ट और
ओके। अच्छा ये अ, pakistan के भी कुछ एरियाज ऐसे थे जो कि अ, राजाओं के पास थे और pakistan बनने के बाद भी, हाँ मुगल्स नहीं थे दूसरे थे।
हम्म। हम्म। मुगलों के दौर।
तो म- बाद में जिस तरीके से यहाँ पर भी india को और pakistan का बंटवारा हुआ उस टाइम से अम, कुछ ऐसे थे जो कि कहते थे ये हमारा एरिया है, हम लोग किसी कंट्री के साथ नहीं है, बस ठीक है ये हमारे हमारे पास रहने दो, इधर कोई किसी किस्म की आर्मी, किसी किस्म की फौज, किसी किस्म की पुलिस डिप्लॉय नहीं होगी।
ब्रिटिश। हम्म। हम्म।
तो ये इस तरह के एरियाज थे।
हेरिटेज यहाँ के रॉयल्स ने बनवाए थे उनमें से कुछ प्रॉपर्टीज को छोड़कर मेजोरिटी जितने प्लेसेस थे वो सरकार ने अपने पास रख लिए। और उस टाइम पर अगर आप देखें तो रॉयल्स को अपने खर्चे के लिए कुछ पैसे भी मिलते थे गवर्नमेंट की तरफ से। लेकिन 1971 में इंदिरा गांधी जी की गवर्नमेंट ने इस खर्चे को भी देना बंद कर दिया। और उसके बाद 1976 में जब इमरजेंसी लगी तो इंदिरा गांधी जी ने जितनी भी रॉयल्स के पास वेल्थ होती थी उसको भी अपने कंट्रोल में करना शुरू कर दिया।
ओ।
और इस सब की वजह से जो फोर्ट रॉयल्स के पास बच भी गए थे उनको भी मेंटेन करना उनके लिए बड़ा मुश्किल होता चला गया। तो होटल ओनर्स ने या तो ये फोर्ट रॉयल से खरीद लिए और कुछ जो फोर्ट रॉयल्स के पास रहे भी उन्हें भी उन्होंने होटल्स में कन्वर्ट कर दिया। भारत में अगर आप 1980s का टाइम देखें टूरिज्म बड़ी तेजी से बूम हो रही थी। तो जो भी आज आप रॉयल रिजॉर्ट जयपुर, जोधपुर, उदयपुर में देखते हैं वो इसी टाइम पर ही शुरू हुए थे। और आज rajasthan की इकोनॉमी अगर आप देखें टूरिज्म इंडस्ट्री 15% शेयर कंट्रीब्यूट करती है। देश के अंदर पॉलिटिशियन हो, एक्टर हो या बिजनेसमैन, सबके बच्चों की डेस्टिनेशन वेडिंग rajasthan में ही होती है और इसीलिए
ओ।
हम्म।
यहाँ की वेडिंग इंडस्ट्री ऑलमोस्ट पचास हजार करोड़ क्रॉस कर चुकी है। पिछले साल नवंबर में यहाँ पर डेढ़ लाख शादियां हुई थी और इसीलिए ये नंबर स्टेट की इकोनॉमी में भी रिफ्लेक्ट होता है।
हाँ।
rajasthan की इकोनॉमी नाइनटीन एटीज़ से ही टूरिज्म पर ओवर डिपेंडेंट है और टूरिज्म जैसे अनस्टेबल सेक्टर पर इतनी ओवर डिपेंडेंस डेंजरस है।
नाइस।
एक लॉकडाउन आता है और आपकी सारी इकोनॉमी खत्म कर देता है। कोई और प्लेस पॉपुलर हो गया तो आपके बिजनेस पर सीधा इंपैक्ट पड़ने लगता है।
सीरियसली।
अरे श्रीलंका को देखो, टूरिज्म पर बहुत डिपेंडेंट थे और आज क्या हालत है ये तो आप देख ही रहे हैं। rajasthan अगर आप एरिया वाइज देखें तो देश का वैसे तो सबसे बड़ा स्टेट, लेकिन इस स्टेट का सिक्सटी परसेंट एरिया डेजर्ट में आता है और इसीलिए वाटर डेफिसिट एक बड़ी प्रॉब्लम।
लैंडलॉक है।
भारत का सिर्फ एक परसेंट सरफेस और ग्राउंड वाटर rajasthan में अवेलेबल, इसीलिए एग्रीकल्चर सेक्टर में भी ये काफी स्ट्रगल करते हैं। पूरे देश की अगर आप जीडीपी देखें तो rajasthan का कंट्रीब्यूशन सिर्फ पांच परसेंट आता है। rajasthan के अंदर अगर आप इंडस्ट्रियल ग्रोथ को भी देखें तो वो भी नेबरिंग स्टेट से काफी कम दिखती है। इस मैप में देखो एमपी के कंपैरिजन में rajasthan आपको कम दिखाई देगा, लेकिन जो कोटा जैसे एरिया है जो एमपी के पास थे वहां पर पावर प्लांट से बिजली मिल रही थी, जमीन सस्ती थी, कनेक्टिविटी भी थी।
हम्म।
तो नाइनटीन ट्वेंटी से नाइनटीन सिक्सटीज के बीच में इस वाले रीजन में आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन दिखेगा, लेकिन बाकी जो rajasthan था वहां पर इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, कनेक्टिविटी हर एक चीज में इशू थे, इसीलिए वहां पर भी इंडस्ट्रीज उतनी नहीं लग पाई। इसीलिए आप एग्जाम्पल देखो, rajasthan में सीमेंट के लिए जो लाइमस्टोन लगता है
मैं यही बात शुरू में भी कर रहा था कि मुझे लग रहा है कि रोड्स कनेक्टिविटी और बाकी सारी चीज़ों की वजह से, एक रेगिस्तान होने की वजह से इशू आ रहा होगा।
हम्म।
वो दुनिया में सबसे ज्यादा होता है, लेकिन सीमेंट प्रोडक्शन की लिस्ट में आप देखें तो एमपी और आंध्रा से भी rajasthan पीछे रह जाता है। इवन बीकानेर वाला और एमडीएच जैसी कंपनीज जो देखने में राजस्थानी लगती है उनके हेडक्वार्टर दिल्ली में बसे हुए हैं।
हम्म।
और इसी इंडस्ट्री की कमी की वजह से rajasthan के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट अट्ठाईस परसेंट के साथ देश में सेकेंड बिगेस्ट है।
ओ।
और इसके अलावा सोशल इंडिकेटर्स भी आप देखें, rajasthan इंडिपेंडेंस के बाद से ही काफी बेकार परफॉर्म कर रहा है। इसमें नाइनटीन फिफ्टी वन में rajasthan का लिटरेसी रेट एट पॉइंट फाइव परसेंट था, जो कि नेशनल एवरेज एटीन परसेंट से काफी कम था। दो हज़ार एक में ये सिक्सटी परसेंट हो गया, लेकिन अभी भी नेशनल एवरेज सिक्सटी फाइव परसेंट से कम ही था। इनफैक्ट नाइनटीन एटी वन की टेबल देखो, birth rate, death rate, female literacy, हर एक इंडिकेटर में rajasthan काफी बुरा परफॉर्म कर रहा था।
हम्म।
और इन्हीं सारी फेलियर्स की वजह से इकोनॉमिस्ट आशीष बोस ने नाइनटीन एटीज़ में rajasthan को बीमारू स्टेट का टैग दे दिया था। बीमारू यानी बिहार, एमपी, rajasthan एंड उत्तर प्रदेश। नाइनटीन एटीज़ में ये वो चार स्टेट थे जो पूरे देश में वर्स्ट परफॉर्मिंग आते थे।
हम्म, बीमार हूँ।
ये मैंने एमपी वाला जो वीडियो बनाया था उसमें बड़ी डिटेल में एक्सप्लेन करा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके देख लेना।
हम्म।
लेकिन अगर आप rajasthan में देखें तो विमेन पर जो अट्रॉसिटीज इन्वेडर के टाइम जो शुरू हुई थी ना, लगता है वो आज भी खत्म नहीं हो रही है। इस टेबल में उन लड़कियों का डेटा है जिनकी शादी पंद्रह से उन्नीस साल की उम्र में हो गई थी।
बहत्तर परसेंट।
इसमें rajasthan का परसेंटेज सिक्सटी फोर परसेंट है।
सिक्सटी फोर परसेंट।
एक टाइम पर यह प्रॉब्लम rajasthan के लिए काफी बड़ी प्रॉब्लम थी और इसीलिए आज भी आप जब rajasthan के बारे में सोचते हो या पॉप कल्चर में रेफरेंस देखते हो तो आपको चाइल्ड मैरिजेस की अनफॉर्चुनेट इमेज ही दिखाई देती है।
हम्म। राइट।
बत्तीस साल की विधवा सू सत्रह साल का छोरा से मारा।
बहुत ज़्यादा।
हालांकि ओवर द ईयर्स इसमें काफी इंप्रूवमेंट हुआ है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का डेटा ये क्लियरली शो करता है कि rajasthan में चाइल्ड मैरिजेस पिछले 20 सालों में बहुत तेजी से घटी हैं। 2005 में 65% थी और 2021 में सिर्फ 25% रह गई। लेकिन अभी अभी ये नंबर काफी हाई है और एक लड़की की जल्दी शादी होने से उसकी लाइफ की बाकी चीजों पर भी इंपैक्ट होता है, सबसे ज्यादा एजुकेशन पर।
जयपुर
कम उम्र में शादी होने से वो एजुकेशन कंप्लीट नहीं कर पाती। इसीलिए rajasthan में जब आप लिटरेसी रेट के अंदर जेंडर डिवाइड देखेंगे मेल वर्सेस फीमेल, तो वो आपको काफी बड़ा गैप दिखाई देगा। और इसी वजह से rajasthan में जो वर्कफोर्स है उसके अंदर भी विमेन का पार्टिसिपेशन काफी कम है।
ट्वेंटी थ्री परसेंट बस।
एक रिसर्च पेपर के अकॉर्डिंग 2011 में रूरल एरिया में जितनी भी विमेन वर्कफोर्स थी उसमें 77% विमेन तो खेती किसानी में काम कर रही थी। और अगर आप शहरों में देखें तो वर्कफोर्स में विमेन का पार्टिसिपेशन 10 लाख से भी कम
Three point one.
हम्म
आता है। और पूरे भारत में विमेन के अगेंस्ट जो क्राइम होते हैं उसमें rajasthan सेकेंड नंबर पर आता है। इसके अलावा कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन भी rajasthan में बहुत हाई है। एनसीआरबी की रिपोर्ट के हिसाब से rajasthan के अंदर पर 1 लाख दलित पॉपुलेशन पर सबसे ज्यादा क्राइम यहाँ पर रिकॉर्ड होते हैं।
National crime bureau
और कंसर्निंग बात यह है कि पिछले कुछ सालों में नंबर घटने की बजाय बढ़ता जा रहा है। मेरे ओपिनियन में चाइल्ड मैरिजेस और कास्ट वायलेंस इनको सॉल्व करने का एक ही तरीका है, एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट। इससे लोगों में अवेयरनेस आती है और अपने राइट्स के लिए वो और जागरूक होते हैं।
education and
लेकिन rajasthan के लिटरेसी लेवल की भी बात करें तो वो भी नेशनल एवरेज से कम दिखते हैं। हालांकि नीति आयोग की रिपोर्ट में एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आई है। ये स्कूल एजुकेशन इंडेक्स छापते हैं, rajasthan इसमें सेकंड बेस्ट परफॉर्मिंग है। ये इंडेक्स बताता है कि जो एग्जिस्टिंग स्कूल है उसमें एजुकेशन की क्वालिटी कितनी है। और rajasthan की अच्छी परफॉर्मेंस पता है क्या दिखाती है? जो बच्चे स्कूल जा रहे हैं ना वो बहुत अच्छा कर रहे हैं। इसलिए इस बात पर ध्यान देना जरूरी है कि ज्यादा बच्चे स्कूल जाना शुरू करें ताकि ओवरऑल लिटरेसी रेट इंप्रूव हो जाए। और जब वो बाहर निकले तो उनको एम्प्लॉयमेंट दिलाना भी इंश्योर करना बहुत जरूरी है। और ये सारे इश्यूज जितने मैंने आपको बताए ये
देखो, वेल एजुकेट जिस टाइम हो जाते हैं बच्चे तो वो अगर एम्प्लॉयज़ एम्प्लॉयमेंट नहीं भी होती है, अ, कम से कम कुछ अवेयरनेस हो जाती है, फिर वो किसी बिजनेस की तरफ जा सकते हैं, किसी दूसरे सिटी मूव कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
हम्म, हाँ। अवेयरनेस। हाँ।
लेकिन एजुकेशन बहुत ज़रूरी है।
कोई एक दिन में सॉल्व होने वाले नहीं, इसीलिए एक लंबे टाइम तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो होती है वो बहुत जरूरी है। लेकिन भैया rajasthan और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का भी 36 का आंकड़ा है। 1960s से 1990s के बीच टोटल 4 बार स्टेट में प्रेसिडेंट रूल लगाया जा चुका है, जिसमें से एक बार तो ये एक साल से भी लंबा था।
हाँ।
इसके अलावा 1992 से पहले अगर आप देखें तो मोस्टली कांग्रेस की सरकार यहाँ थी, लेकिन पिछले 30 सालों में ऐसा कोई दो लगातार इलेक्शन नहीं हुए जिसमें सरकार बदली ना हो। हर 5 साल में बदल जाती है। तो जो एक सरकार डिसीजन लेती, पॉलिसी बनाती है, वो अगले साल में रिवर्स हो जाते हैं। यानी कि स्टेट एक कदम अगर आगे चलता है तो दो कदम पीछे आ जाता है। लेकिन ऐसा नहीं कि rajasthan में सब कुछ खराब है। पिछले 10 सालों में अगर आप देखें तो बहुत अच्छी चीजें हुई हैं। rajasthan एक एक करके अपनी वीकनेस को स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कर रहा है। स्टेट में वाटर एक बड़ा इशू रहा है शुरू से। तो 2019 में अगर आप स्टेट के अंदर देखें सिर्फ 50% एरिया थे जो सरफेस वाटर से कनेक्टेड थे, और इसीलिए यहाँ पर 33 नए प्रोजेक्ट खोले गए। और इसीलिए 2026 तक 90 परसेंट एरिया सरफेस वाटर से कनेक्ट हो जाएगा। Rajasthan का 60 परसेंट एरिया डेजर्ट है, मैंने आपको बताया, एग्रीकल्चर इस वजह से नहीं होता है। लेकिन इसका एक भी एक फायदा है, यहाँ पर सोलर एनर्जी का स्कोप बहुत ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पर साल में 330 दिन स्काई एकदम क्लियर और सनी रहता है।
ओ
इसीलिए 2020 में यहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क भी इनॉग्रेट किया गया है। और स्टेट की पॉवर्टी में अगर आप परफॉर्मेंस देखें उसमें भी अच्छा कर रहे हैं ये। 2004-5 में 34% रेट थी, जो 2011-12 में नंबर 15% पे आ गया, यानी कि ऑलमोस्ट 20% पॉइंट का डिक्रीज हुआ है, जो कि नेशनल एवरेज से भी बेटर है। इसके अलावा 2011 से 14 के बीच में महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, कर्नाटका जैसे बड़े-बड़े स्टेट के कंपैरिजन में देखें तो जो एग्रीकल्चर की ग्रोथ Rajasthan में हुई है वो ज्यादा दिखाई देती है।
हम्म।
पिछले 5 साल में सर्विस सेक्टर भी Rajasthan की इकोनॉमी में फास्टेस्ट ग्रोइंग सेक्टर बन गया।
ओके।
इनफैक्ट पिछले 10 सालों में Rajasthan में पर कैपिटा इनकम भी 150% से ग्रो की है। Rajasthan के जो शहर दिल्ली एनसीआर के पास है, जैसे जयपुर, अलवर, इन रीजन्स में भी काफी ग्रोथ देखने को मिलती है।
ओ
बल्कि नीमराना जो दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर रीजन में पड़ता है, उसने 15-20 सालों में काफी इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर लिया है। Rajasthan गवर्नमेंट ने जापानीज एक्सटर्नल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर एक जापानीज इंडस्ट्रियल जोन भी एस्टेब्लिश किया। इसीलिए 2008 में जहां Rajasthan के अंदर टोटल 10 जापानीज कंपनीज थी, 2021 में नंबर 170 पहुंच चुका है और आज वहां पर निप्पॉन और डाइकिन जैसी कंपनीज के 46 प्लांट लगे हुए हैं। इनफैक्ट नीमराना में अगर आप जाओगे तो आज के टाइम पर आपको जापानीज रेस्टोरेंट, जापानीज होटल तक देखने को मिल जाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि Rajasthan काफी अच्छा कर रहा है, लेकिन अभी भी बात वही है, literacy rate, unemployment, crime
होटल ही तो
literacy rate कम है।
against women और कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन जैसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स में काफी काम होना बाकी है।
हम्म।
और देखो पॉलिटिक्स अपनी जगह है, लेकिन Rajasthan जो है वो भारत का बिगेस्ट स्टेट है, एक इंपॉर्टेंट बॉर्डर स्टेट है, pakistan के साथ 1000 किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करता है और पिछले कुछ टाइम में यहाँ पर क्रॉस बॉर्डर स्मगलिंग और स्पाइंग के इंसिडेंट भी देखने को मिले। इसीलिए Rajasthan की ग्रोथ में सिर्फ Rajasthan का फायदा नहीं है, बल्कि पूरे देश के लिए इस स्टेट की ग्रोथ जरूरी है।
पूरे देश
और ये
ज़रूरी
india.
तभी हो सकती है जब पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में एक कोलैबोरेशन देखने को मिले। और इसीलिए मुझे लगता है इस वीडियो का जो बेस्ट कंक्लूजन है वो मेरी तरफ से नहीं बल्कि इस क्लिप से आपको मिलेगा।
सत्ता का खेल तो चलेगा, सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेगी बिगड़ेंगी, मगर ये देश रहना चाहिए, इस देश का लोकतंत्र अमर रहना चाहिए।
ये बात यार अ, india में सबसे अच्छी जो चीज़ लगती है मुझे उनकी पॉलिटिक्स के अंदर यही चीज़ लगती है कि सबसे पहले वो अपने कंट्री को रखते हैं, अपने अपनी ज़ाती चीज़ों को छोड़ के, अपनी ज़ाती मामलात को छोड़ के वो लोग पहले अपनी कंट्री के लिए कर रहे होते हैं।
हम्म। हम्म। कंट्री
जो कुछ भी सर्व कर रहे हैं वो अपने कंट्री के लिए। देखो अच्छे बुरे लोग हर जगह पे होते हैं, अपने कंट्री के लिए कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं पॉलिटिशियंस। <clears throat> और पॉलिटिक्स ठीक हो आपके मुल्क के अंदर तो फिर तो वही सब कुछ ही अच्छा होने लग जाता है, जिस तरह india में इस टाइम अच्छा चल रहा है।
तो rajasthan में क्या कहते हैं, मतलब इम्प्रूवमेंट आई है लेकिन बहुत कम कम है, अभी तक भी कम है।
इम्प्रूवमेंट आ रही है, अ, कम है, लेकिन देखो यार, एक सोचने वाली बात है ना कि एक एरिया के अंदर अ, सारे इस तरह के लोग रहे हैं जिन्होंने उस एरिया के अंदर वो लोग नवाब रहे, मतलब उन्होंने राज किया।
हम्म। हाँ।
फिर अचानक से जब उनके ऊपर कोई दूसरा आके उनको कहे कि आपने इस तरह नहीं इस तरह चलना है, इस तरह नहीं इस तरह चलना है, चाहे वो लोग ठीक भी हों या गलत भी हों, उन्होंने अपनी ही बात मनवानी है।
हम्म। हम्म।
वो तो यही कहेंगे हम इस एरिया के नवाब थे, चाहे अब नहीं है तो, लेकिन वो चीज़ें ना अब जो नवाबों के से हैं जो या जो राजपूत हैं, क्योंकि कास्ट के भी इश्यूज आते हैं ना, हिंदूज़ के अंदर ज़्यादातर ये इश्यूज होते हैं।
हम्म, हाँ।
कोई बहुत छोटी कास्ट का है, कोई बहुत बड़ी कास्ट का है। यहाँ पर हमारे यहाँ तो इस तरह होता है ना, कोई कास्ट जस्ट एक फैमिली को रिप्रेजेंट कर रही होती है कि यार अम, तुम किसी और कास्ट से हो, मैं किसी और का, हाँ तुम राजपूत हो ना, तो मैं किसी और कास्ट से हूँ, तीसरा किसी और कास्ट है, तो हमारा सिर्फ एक पहचान के लिए, वहाँ पर पहचान नहीं है, वो छोटी और बड़ी कास्ट होती है, तो उसका इश्यूज इनके अंदर आते हैं।
हम्म, ऐसे ही है। हम्म, मैं राजपूत हूँ ऐसे, हाँ। हाँ। हम्म।
खैर वीडियो इंटरेस्टिंग है, मतलब आने वाले टाइम के अंदर तो काफ़ी कुछ बेहतर होने वाला है।
हम्म। हाँ, इंशाअल्लाह क्या पता बेहतर हो, जैसे अभी थोड़ा बहुत अ, काम, हाँ।
हम्म, तो थोड़ा बहुत तो नहीं, वैसे फास्ट ग्रो कर रहा है।
हम्म।
तो खैर आप लोगों का इससे रिलेटेड जो भी ओपिनियन है, अगर आप लोग rajasthan से हैं तो please guys thumbs up, like and share and subscribe.
हम्म। और हम लोग मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
Bye bye.